अबिखाली में बॉलिवुड अभिनीत्री हे ममालिनी को बच्चन परिवार की घर पर स्पोर्ट किया गए था दरएसल ये मौका था बहुत ही खुपसरत ये मौका था दिवाली पार्टी मनाने का ऐसे में दिवाली पार्टी मनाने के लिए जब हे ममालिनी सजदज कर पहुँची सब्री लोगों की नजर हे ममालिनी की खुपसूर्ती पटी की थी तो चलिए हम आपको बता दे हे मा मालिनी बुढ़ापे के कारण किस तरह की परिशानियों का सामना कर चुकी है अब भी बुढ़ापे में वो अपने पती धर्मेंदर के साथ नहीं रहते हैं यह बिलकुल सच है कि धर्मेंदर की पत्नी हे मा धर्मेंदर के साथ नहीं रहते हैं कारुनिये हैं कि धर्मेंदर फाम हाउस में रहते हैं जहां वो अपनी पत्नी नहीं बलकि अशुपक्षियों के साथ रहते हैं हेमा को बढ़ापे में अपनी दर्द को कुछ से ही बात ना पड़ता है हेमा मालिनी दर्द के कारण कभी भी अपने बारे में किसी और से खास बातें नहीं कहते हैं बताना चाहेंगे हम आपको हेमा मालिनी की बारे, कई ऐसी बाते हैं जो लोगों को बिलकोल भी ग्यात नहीं है, हेमा मालिनी बॉलिवुड की एक ऐसी आक्ट्रिस हैं जो की भुरापे में भी ससधर्शकर जब पहुंचती हैं तो लोग उनकी दिवाने हो जाते हैं, लेकिन ल मेकप की वजह से अपने चेहरे के बिगड़े हुए हाल को भी काफी जादा तकलीफ के कारण शुपाते देखा गया हैं, खेर यहां पर बात हो रही है जब खास रिपोर्ट में हेमा मालिनी की तो तस्मीरी देख सकते हैं, कितनी जादा मायूस नजराई हैं, इन तस्मीरों में हेमा मालिनी जो कि बिना मेकप नजराने को लेकर काफी अंकमफरेबल मीडिया के सामने रहे हैं, नेक्ष्टर नाइन यूजियम से त्रिप्तिक रिपोर्ट